आज जिस पर्सनालिटी की मैं बात करूंगी ये उम्र में और तजुर्बे में दोनों में सलमान से बड़ी है, लेकिन उसके बावजूद सलमान को भगवान कहती है और ये कहती है कि मैं जिंदा हूं क्योंकि सलमान जिंदा है। सलमान ना होता तो मैं सड़क पर भीख मांग रही होती। इन्हें हम maine pyar kiya फिल्म में देख चुके हैं, इन्हें हम हम साथ साथ हैं में देख चुके हैं। बात करेंगे एक्ट्रेस huma khan की। huma khan की जिंदगी से जुड़ी वो बातें मैं आपको बताऊंगी जो आपने शायद ही सुनी होंगी। कब huma khan पर इल्जाम लगा कि वो इंडिया में रहने वाली पाकिस्तानी जासूस है, क्यों huma khan सड़क पर आने वाली थी और कैसे huma khan की बहन ही बन गई huma khan की सौतन। huma khan का बचपन पाकिस्तान में बीता है। उनके पिता और पिता के साइड की फैमिली पाकिस्तान में रहा करती थी। huma khan ने बचपन से ही फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया था। उन्होंने कई पाकिस्तानी फिल्मों में एज ए चाइल्ड आर्टिस्ट काम किया था। जब पाकिस्तान में वो काफ़ी पॉपुलर हो गई तब उन्होंने डिसाइड किया कि वो बॉलीवुड इंडस्ट्री में आएगी क्योंकि यहाँ पर अच्छा एक्सपोजर है, यहाँ पर काम पैसा दोनों ज़्यादा है, इसीलिए वो अपनी मदर के साथ पाकिस्तान छोड़कर इंडिया आ गई। huma khan के पिता इसके खिलाफ थे, लेकिन इसके बावजूद huma khan के इरादे कम नहीं हुए। वो पैशनेटली सिनेमा को चाहती थी और इसीलिए वो मुंबई आ गई। बॉलीवुड में उन्होंने पहली बार मिथुन चक्रवर्ती की फिल्म गुलामी में काम किया। इसके बाद शराबी फिल्म का भी वो हिस्सा रही। huma khan बड़ी-बड़ी फिल्मों में छोटे रोल्स करती रही, वो आइटम नंबर्स भी करती रही। यही वो टाइम था जब इंडिया और पाकिस्तान के बीच रिलेशंस कुछ ठीक नहीं थे और तब huma khan, जिनके काफी सारे रिलेटिव्स पाकिस्तान में रहते थे, उन पर इल्जाम लगा था कि ये इंडिया में रहकर इंडिया की इंफॉर्मेशन पाकिस्तान भेजती है, ये तो पाकिस्तानी जासूस है। इस कारण huma khan को काफी दिक्कत भी हुई थी। प्रॉपर उन्हें फिल्में नहीं मिल रही थी, तब उन्हें बी सी ग्रेड फिल्मों में भी काम करना पड़ा था, जैसे कि खूनी रात, इंसान बना शैतान। हुमा की लाइफ में सबसे बड़ा चेंज तब आया जब वो विनोद खन्ना के साथ आखिरी अदालत फिल्म में काम कर रही थी और वहीं पर suraj badjatya ने उन्हें maine pyar kiya फिल्म में गुलाबिया का रोल दिया।
चल गुलाबिया, आज मैं तुझे दुनिया की सैर करा के लाता हूँ।
maine pyar kiya फिल्म में huma khan बेहद खूबसूरत लगी थी। वो दूध वाली बनकर जब जब आती थी तो वो सीन अलग ही रहते थे। खैर, maine pyar kiya फिल्म इतनी बड़ी बन गई कि यहाँ से huma khan ने भी अच्छी खासी पहचान बना ली और अब उन्हें फिल्मों के लिए काम मांगने की जरूरत नहीं थी कि मैं ये हूं या मैंने ये ये फिल्में की है। अब maine pyar kiya फिल्म उनके काम की पहचान बन चुकी थी। लेकिन इसी बीच ईयर 1992 में huma khan ने अपने पड़ोस में रहने वाले राजू के साथ शादी कर ली।
और शादी के बाद पति की इच्छा के मुताबिक huma khan ने फ़िल्म इंडस्ट्री में काम करना बंद कर दिया। हुमा को लगा कि वो अपनी ज़िंदगी के बेहतरीन पल बिताएगी और शादी के बाद सेटल हो जाएगी, लेकिन ये शादी उनकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती साबित हुई। ना सिर्फ़ उन्होंने जो कमाया वो गया, बल्कि बुढ़ापे में huma khan की स्थिति ये हो गई कि वो दर दर मदद मांगने लगी। 92 में जब huma khan ने काम करना छोड़ दिया, तब इनिशियली शादी ठीक ठाक चली, लेकिन इसी बीच उनके पति यूएस जाकर काम करना चाहते थे। वो एक शेफ थे और वहाँ पर उन्हें लगता था कि करियर ऑप्शंस अच्छे हैं। पति को यूएस में सेटल करने के लिए huma khan ने लोखंडवाला का अपना घर बेचा, अपनी गाड़ी बेची, अपनी ज्वेलरी बेची, तीन चार बार यूएस गए, आए, पता किया कहाँ मिल सकता है काम, कैसे काम की शुरुआत हो सकती है। इन सब चीज़ों में पैसा तो लगता है और वो सारा पैसा huma khan ने दिया। पति यूएस में सेटल हो गया और यूएस में पति की कमाई भी शुरू हो गई। huma khan इंडिया में अपनी मदर के साथ रहती थी। पति मंथली पचास हज़ार रुपए huma khan को भेजने लगा। सब कुछ ठीक चल रहा था, लॉन्ग डिस्टेंस में भी रिलेशन मेंटेन हो रहा था, लेकिन रिलेशनशिप में प्रॉब्लम तब आई जब पति ने पैसा भेजना बंद कर दिया या फिर कभी भेजता कभी नहीं भेजता। huma khan की बहन नजमा पाकिस्तानी एक्ट्रेस थी और वो अक्सर यूएस जाकर शो किया करती थी। तो हुमा ने अपनी बहन नजमा को कहा था कि तुम यूएस जा रही हो तो मेरे पति से मिलना और उसे समझाना कि पैसा टाइम से दे, मैं यहाँ खर्चा नहीं निकाल पा रही हूँ, मैं काम भी नहीं करती हूँ, ऐसे में घर चलाना मुश्किल हो रहा है। नजमा गई तो थी हुमा का ये मैसेज लेकर, लेकिन वहाँ पर पता नहीं क्या खेल खेला नजमा ने कि खुद का अपने ही जीजू के साथ अफेयर कर लिया और huma khan के उसी पति के साथ अब उनकी बहन नजमा ने रिलेशन बना लिया और इस रिलेशन से उन्होंने एक बच्ची भी पैदा कर दी और यहाँ से huma khan की जिंदगी बिल्कुल खराब हो गई। उनके पास काम नहीं था और पति ने पैसा भेजना बंद कर दिया था। अब ये दुख कम था कि huma khan एक और बड़ी कंट्रोवर्सी में फंसी। ये तब हुआ जब huma khan ने अपने घर पर 12 साल की एक लड़की को काम के लिए रखा था और उस लड़की ने पुलिस में कंप्लेंट की कि huma khan ने उनके साथ मारपीट की। huma khan के भाई ने लड़की को सेक्सुअली असॉल्ट किया और लड़की को उसकी सैलरी भी नहीं दी। इस मामले में huma khan को छह महीने के लिए जेल भी रहना पड़ा था। अब जिस इंसान के साथ इस तरह की स्थिति हो जाए कि उसके पास काम नहीं, इनकम का कोई सोर्स नहीं और उसके ऊपर लीगल केस हो जाए, तो इंडस्ट्री वैसे ही ऐसे लोगों से दूर भागती है। huma khan की स्थिति ऐसी हो गई थी कि जीने के लिए पैसा नहीं था और मरने की उन्होंने पूरी तैयारी कर ली थी। दो बार huma khan ने सुसाइड करने की कोशिश की। पहली बार में भी कोई बीच में आ गया और उन्हें बचा लिया और दूसरी बार में तो huma khan ने फांसी का फंदा पंखे से लगा लिया था, गले में डालकर वो बस झूलने ही वाली थी कि पड़ोसियों ने huma khan को बचा लिया और तब huma khan के फ़िल्म इंडस्ट्री के कुछ दोस्त उनके सपोर्ट में आए और उन्होंने huma khan को इंसिस्ट किया कि सलमान से मदद मांगो, सलमान मदद करता है। ये बात होगी तब की जब salman khan प्रेम रतन धन पायो फ़िल्म की शूटिंग कर रहे थे। huma khan को पता चला कि करजत में सलमान शूट कर रहे हैं और क्लाइमैक्स शूट हो रहा है, सलमान का आखिरी शूट है। huma khan के पास करजत जाने के पेट्रोल के पैसे भी नहीं थे। दोस्तों से उधार लेकर वो अपनी गाड़ी में पेट्रोल डलवा कर salman khan के पास मदद लेने पहुंची। huma khan को उम्मीद तो नहीं थी, लेकिन जब सलमान को पता चला कि huma khan आई है तो सलमान ने huma khan के लिए अपनी शूट रुकवाई। huma khan के पास बैठे, उन्हें खाना खिलाया, उन्हें गले लगाया और कहा कि तुम्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हारी मदद कर दूंगा। सेम डे huma khan को एक लाख रुपया salman khan ने दे दिया। जिस huma khan के पास उस दिन पेट्रोल के पैसे नहीं थे, अचानक वो लखपति बन गई थी salman khan के कारण। और उसके बाद salman khan ने huma khan को इंश्योर किया कि मेरा बीइंग ह्यूमन फाउंडेशन है, वहां से तुम्हें मदद मिलती रहेगी और जो वेट तुमने पुट ऑन किया है उस वेट को कम करो, मैं एक दो टीवी सीरियल्स में तुम्हें काम दिलवा दूंगा। तो इस तरह से huma khan की जिंदगी फिर से ट्रैक पर आई। इस बीच huma khan ने बहुत कुछ झेला, उनकी इज्जत गई, उनका पैसा गया और शादी के बाद उन्हें बच्चा तो नहीं हुआ था, लेकिन उन्होंने एक बच्चे को अडॉप्ट किया था, वो बच्चा भी उन्हें छोड़कर चला गया, माँ की डेथ हो गई, बहन ने बहन सौत बनकर बैठ गई। ऐसे में salman khan ने जब huma khan की मदद की तो वो सलमान को अब भगवान से कम नहीं मानती है और कहती है कि जब भी मैं प्रे करती हूँ तो मुझे अल्लाह का चेहरा नहीं सलमान का चेहरा नजर आता है। कुछ इस तरह से वो सलमान की भक्त बन चुकी है। सलमान से मदद मिलने के बाद और काम देने का वादा मिलने के बाद huma khan ने एक और इंटरव्यू किया था जिसमें उन्होंने salman khan से एक बार फिर से मदद मांगी थी। उनका कहना था कि salman khan ने टीवी सीरियल में काम दिलवाने का वादा तो किया था, लेकिन अभी तक काम दिलवाया नहीं है। उन्होंने salman khan से रिक्वेस्ट की कि मुझे दादी का, नानी का, मम्मी का, पापा का, जिसका भी रोल दिलवा दो दिलवा दो, लेकिन मुझे काम दिलवा दो, क्योंकि घर चलाने के लिए मेरे पास पैसा नहीं है। मैं मुंबई में अकेली रेंटेड फ्लैट में रहती हूँ। तो ये है कहानी उस एक्ट्रेस की जो बचपन से इंडस्ट्री में काम कर रही थी, पाकिस्तान और बॉलीवुड इंडस्ट्री दोनों में काम किया, बड़े-बड़े एक्टर्स की फिल्मों में काम किया, लेकिन जिंदगी ऐसे मोड़ पर ले आई कि या तो भीख मांगो या मदद से जिंदगी एक बार फिर से चला लो। तो huma khan ने मदद मांगी और लकी है वो कि उन्हें salman khan मिले जो मदद कर देते हैं, वरना कई बार लोग मदद भी नहीं करते हैं और ऐसे लोगों को उन्हीं के हाल पर छोड़ देते हैं। हालांकि कुछ समय बाद जब चीजें ठीक हुई तो huma khan को फिर से अच्छा काम मिलने लगा।